इसके ऊपर ये होना चाहिए, मर्डर केस लगना चाहिए। और उसके बेसिस पे आप सभी लोगों ने मेरे को कल्प्रिट घोषित कर दिया। और
तो गाइस elvish yadav भी अब सामने आ चुके हैं maxtern versus elvish yadav controversy के ऊपर, जहां पर elvish yadav ने क्लियर कर दिया अपना स्टैंड कि वो कहां स्टैंड करता है और किन चीजों के बीच में उन्होंने ये सब चीजें की है। और इसी चीज के बीच में आशीष चंचलानी का भी रिएक्शन आया, मैं आपको दोनों का ही रिएक्शन दिखा देता हूँ।
राम राम भाई सभी लोगों को। एक video बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, एक नहीं बल्कि कई वीडियोस, और काफ़ी इंटरनेट पे जो माहौल चल रहा है, काफ़ी नेगेटिविटी चल रही है, उसके रिलेटेड ये video है अपनी। और बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं सामने उठ के। एक video आपने देखी होगी जिसमें मैं हाथ उठा रहा हूँ maxtern के ऊपर। एक video आपने देखी होगी maxtern जिसमें बोल रहा है कि एल्विश ने तो ये कर दिया मेरे साथ, बदमाश है, गुंडा है, इसके ऊपर ये होना चाहिए, मर्डर केस लगना चाहिए। और उसके बेसिस पे आप सभी लोगों ने मेरे को कल्प्रिट घोषित कर दिया और बदमाश घोषित कर दिया, गुंडा है, ट्रेंड चलवा दिया मेरे नाम के, अरेस्ट elvish yadav, ये तो ऐसा है वैसा है, पॉलिटिकल इसको सपोर्ट है। सारी चीज़ें ना एक एक करके हम लोग क्लियर करेंगे। और हमारी जो इंडियन ऑडियंस है उनको मैं बोलना चाहूँगा, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, एक साइड की स्टोरी सुन के बहुत जल्दी बहुत जल्दी आप अपना फैसला सुना देते हो और एक साइड पकड़ लेते हो कि ओ एल्विश ने तो ये कर दिया, ओह maxtern के मार दिया, एल्विश तो बदमाश है, गलत आदमी है। उसके हिसाब से आप अपने डिसीजन लेते हो, चाहे अनफॉलो हो गया, चाहे comment हो गया, गाली बकना हो गया, it's okay, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि एक साइड की स्टोरी आप लोगों ने सुनी और दूसरी साइड की स्टोरी भी जानने का हक है और मुझे सुनाने का भी हक है। तो जितने भी भाई मेरे देख रहे हैं इस वाली video को, प्लीज़ एंड तक देखना, क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि मैं अपना पक्ष रखूँ और मेरी भी सुनी जाए। जो लोग विक्टिम कार्ड खेल के अपने आप को विक्टिमाइज करके एक साइड की स्टोरी सुना के दूसरी साइड जो ये कर रहे हैं ना, और जितने भी लोग इकट्ठे हो रहे हैं, लेफ्ट लॉबी पूरी इकट्ठी हो रही है, एंटी हिंदू लॉबी, जो पुराने हिंदू सपोर्टर थे, जो एंटी थे मेरे, सारे एक जन एक गुट बना के सारे मेरे पीछे पड़ गए। चलो कोई बात नहीं, ये पुराना काम है, 2020 से झेल रहा हूँ मैं। जब हम हिंदुओं के लिए आवाज़ उठाते थे तब से झेल रहा हूँ मैं, मेरे को आदत है।
पीछे खड़े थे और भी तीन चार लोग खड़े थे, आठ बाउंसर्स को लेके गया था एक बंदे को मार।
और वहीं गाइस रैंडम सेना भी अब नए अपने Youtube पेज के साथ आने वाली है, जहां ऑफिशियली अब उनका Youtube अकाउंट भी आ चुका है। और इन्होंने क्या कहा है elvish yadav ने और ध्रुव राठी ने, मैं आपको छोटा सा क्लिप भी दिखा देता हूँ।
elvish yadav के फैंस ये भी कर रहे हैं, अरे maxtern को कूट दिया। <laughs> नहीं भाई, तुम्हारा elvish yadav आठ बाउंसर्स को लेके गया था और कटारिया पीछे खड़े थे और भी तीन चार लोग खड़े थे, आठ बाउंसर्स को लेके गया था एक बंदे को मारने के लिए, और वो बंदा अकेला था और अकेला मार खाया और झुका नहीं, बोला कि मैं सॉरी नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, और तू गवार है।
में या फिर उसके बारे में, किसी के बारे में, मैं कभी किसी के बारे में नहीं बोलता, या फिर मैंने कभी कुछ गलत नहीं
और वहीं गाइस सौरभ जोशी अपनी कार लेकर कहीं निकले हुए थे तो रैंडमली गाय आया और उन्हें गाली बककर चला गया। सौरभ ने क्या कहा है मैं आपको छोटा सा क्लिप भी दिखा देता हूँ।
दी। और मैंने पता क्या किया फिर, मैंने भगवान से प्रे किया उसके लिए कि भगवान प्लीज उसके साथ कुछ बुरा मत करना। तो मैं सोचता हूँ कि भाई क्यों, मैंने ऐसा क्या किया, मैंने ऐसा क्या गलत बोल दिया अपने व्लॉग में, या फिर उसके बारे में, किसी के बारे में, मैं कभी किसी के बारे में नहीं बोलता, या फिर मैंने कभी कुछ गलत नहीं दिखाया, कभी कुछ गलत नहीं करा। फिर भी मैं सोचता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। और सबसे बड़ी बात, वो आदमी था, मतलब तीस चालीस साल का आदमी होगा वो, मैं तो भाई यहाँ चौबीस साल।